नबस्ते हम फिर से आ गए हैं बंडोबंद के एक नए एपिसोड में अब आप पूछेंगे कि आज बंडोबंजी क्या कहने वाले हैं अचली वह इस दुन्या में नहीं है पर उनके कुछ किसे मुझे याद है जब हम क्रिप्टो करेंसी और बिटकॉइन के बारे में जानते अब भी नहीं थे तब वो उन्होंने रिसेच किया था उस पह librarian कहा था कि यह अगर हम कर सकतेRight अच्छा थे और ऑप उस वक्त इंडिया में इतनी cryptocurrency की धूम नहीं थी तो बंडो बंद कहते थे कि काश मैं लंडन में होता काश मैं यूएस में होता पर फिर भी जो उन्होंने कहा है वो आज एक मैं example दे के आपको बता दूँगा जैसे वो कहा करते थे कि अगर कोई trading वाला एक website application हो जहां पर मुझे जाके क्रिप्टो की trading करनी हो या bitcoin जैसे कहते हैं कि इसकी trading करनी हो तो मैं क्या करता था तो वो कहते हैं कि मैं अगर उसमें जैसे हमारे Bombay Stock Exchange में NSE में बहुत सारे shares है तो उसी तरह जब आप किसी यहां mediator के साथ कि अपना account खोलते हो जैसे अभी वजीर X है या Coin DCX है तो अगर आप Coin DCX का यह example लेते हैं तो वहां पे तकरीबन अभी 51 cryptocurrencies है जिसमें आप invest कर सकते हैं तो वह कहते हैं कि अगर आपके पास एक हजार उपया हो और आप हर क्रिप्टो करन्सी में डालो तो 15,000 उपय हो गए उसे आप एक हफ़ते तक देखो ही मत संडे टू संडे एक हफ़ते के बाद जब आप देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपकी जो इन्वेस्मेंट है टॉप लेवल इन्वेस्मेंट जो सबसे हाई जा चुके वो सबसे उपर दिखाई देगी उसे साट करो उसो एक्सल चीट हुआ कर देदी और जो लोवर है जिसकी कीमत जादा बड़ी नहीं है या फिर जिसकी कीमत कम हो गए यह वो लोवर में होंगे तो अगर आपने 51,000 इन्वेस्ट किये है तो आपको end of the week में वो शायद 51,000 के let's assume 57,000 हो गये है अब एक हफते में 6,000 बहुत अच्छा है लेकिन अब आप stock exchange पे जब इन्वेस्ट करते हो तो क्या करते हो जब share high जाता है तो उसे बेज देते हो और वो जो profit है वो ले लेते ह हो या फिर आप जब short sale करते हो तो उल्टा होता है तो यहां पर वो जो उल्टी जीज है वो यहां पर करनी है cryptocurrency में अगर आपको पैसा बनाना है तो ऐसा बंडो-बंद जी कहा करते थे और मुझे लगता है उनकी बातों में कुछ तर्थ्य है तो देखिए 51,000 आपने 3,400 आपने लगाव जो सकती है तो नीचे वाले जो है आपको क्या करना है 51,000 इंगा 56,000 हो गया है एक हफते में तो आपको वह 6000 प्रॉफिट है वो निकाल लेना है तो वो कैसे निकालेंगे तो नीचे के जो 6 है 5 या 6 shares है जो sorry shares की बात आती है but I'm not sorry it's cryptocurrencies तो नीचे के जो 6 cryptocurrencies है जिनकी value 6000 हो रही है क्योंकि आपको profit 6000 का हुआ है 51,000 has become 57,000 let's assume तो 6000 का profit हुआ है तो नीचे वाले जो bitcoins है cryptocurrencies है उसे आप बेच दो फिर से क्या होगा 6000 उपे आपके bank account में आ जाएंगे और 51,000 बचेंगे लेकिन जो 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 bitcoins है जो ज़्यादा बड़े नहीं है वहां पर आपकी investment अभी जीरी हो गई तो बचे 51,000 में से अगर आप 6 निकाल तो उनको बेच वी मत लेकिन जो नीचे वाले हैं अगर next week में ऐसा होता है कि वह 51,000 के let's assume 59,000 तो इसका मतलब आपका 8,000 रुपीज प्राफिट है तो नीचे वाले जो है उनको सिधा discard कर दो in this way you will get the best cryptocurrencies which you have और अगर आपके पास 51,000 फिर से आते हैं calculation लेकिन सही ध्यान में रखना 51,000 का calculation सही है 51,000 के अगर आप 51,000 के अगर आप 2,000 करते हो तो it becomes 1,2,000 तो आपकी जो मुद्दल investment है वो वैसी की वैसी रहनी चाहिए तो हर मैने यह हर हफ़ते आप कम से कम 5,000-6,000 रुपे आराम से निकाल पाओगे cryptocurrencies में से देखिए बंडोपन ने काया है तो करके देखिए हो सकता है हर हफ़ते की कमाई शुरू हो जाए